सबी को प्यार बरा नमस्कार आज हम लों graphical study of motion में कुछ basic graph को देखेंगे graphical study इसलिए भी आउसेख हो जाता है क्योंकि ये एक स्वभाविक सरल study है जो सहज ढंग से motion को analyze करने में आसान करता है अगर graph के थूँ आप motion को पढ़ेंगे तो realize करना, visualize करना, explain करना आपके लिए काफी आसान हो जाएगा और इसी बात को ध्यान में रखते हुए हम लोग सबसे पहले position versus time graph की बात करते हैं तो पहले एक position versus time graph आपको draw किया हुआ है और इस position versus time graph में इस axis में time आपने लिया है y axis में आपने position लिया है अगर हम इस तरफ बढ़ेंगे मतलब time बढ़ेगा अगर हम इस तरफ बढ़ेंगे मतलब position बढ़ेगा और बीच में graph plot होता है इसका मतलब position और time दोनों बढ़ेगा जैसा कि पहला graph आपको दिख रहा है इस graph में object जो है origin के respect में एक position पे जा करके रुका हुआ है stationary है और वैसे कि इसमें आप claim कर सकते हैं कि ये rest के condition का graph है यानि इस तरह का graph अगर आपको मिले जो कि parallel to time axis हो तो आप conclude कर सकते हैं कि object जो उस situation में रहा होगा वो object rest में रहा होगा चलिए एक और हम लोग graph यहां पर ले लें ये भी graph हम position versus time ही लेंगे चलिए time को t से denote कर लेते हैं position को s से denote कर लेते हैं और graph कुछ हमको फिर से state line ही मिले लेकिन state line होने के साथ साथ ये time axis पे incline हो अब एक बात करेंगे अगर हमको जैसे x axis के लिए time है y x के लिए position है और अगर इस तरह का कोई graph आपको मिले तो उसमें आप slope निकाल सकते हैं slope is equal to y2 minus y1 divided by x2 minus x1 जो कि 10 theta के बराबर होता है तो हम position भी mark कर लेते हैं अगर हमारे पास एक position यहां पर मान लिजे कि s1 है दूसरा position हमारे पास यहां पर s2 है और ऐसे केस में कुछ क्या corresponding time note कर लेते हैं corresponding time t1 corresponding time t2 ऐसा करके और इसके बीच हम slope निकालें तो यहां पर slope जो है आपके पास ओ 10 theta के बराबर होगा चलिए इस angle को हम theta assume कर लेते हैं और यहां पर y axis में s है और x axis में t है इसलिए इसको लिखेंगे s2 minus s1 by t2 minus t1 means यह क्या होगा slope यह तो आपको delta s by delta t मिला और delta s by delta t basically भी होता है यानि आप एक चीज़ confirm हो जाएए कि अगर आपको position versus time graph का slope मिले तो भी मिलेगा भी आपको दो चीज़े हो सकती है या तो speed हो सकता है और नहीं तो velocity हो सकता है तो उसी तरह से position भी हमारे दो हो सकते है positional change हमारे पास दो हो सकते है एक तो distance के term में बात कर सकते है और एक आप displacement के term में बात कर सकते है अगर आप displacement के term में बात कर रहे हैं तो जो slope है वो velocity देगा और distance के term में बात कर रहे हैं तो आपको speed देगा ऐसे one dimension में अगर without change of direction motion take place हो रहा है तो ऐसे case में magnitude of velocity speed के वराबर ही होता है तो वहाँ पर concern होने की जरुवत नहीं है opposition time graph, displacement time graph भी है और distance time graph भी है लेकिन जब direction change हो तो थोड़ी सी बाते change होगी जिसकी बात हम लोग आगे चल करके कर लेंगे अभी फिलहाल हम इस बात पर आ रहा है हाँ एक और चीज यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है अगर हम equal time slot में यहाँ पर divide किये तो जो change of position हो रहा है displacement या distance cover की बात करें वो आपको दिख रहा है कि equal ही हो रहा है देखे T1 time में S1 distance जो है T2 time में S2 distance जो है सब equal है और अगर इस तरह से equal नजर आए इसका मतलब क्या है कि motion uniform है क्योंकि आपने बोला था if equal changing position take place in equal interval of time the motion is set to be uniform तो uniform motion के किसमे acceleration 0 होता है यहाँ पर acceleration 0 होगा यानि without acceleration अगर motion है तो कुछ graph इस तरह का आएगा इस case में आप देखिए T is equal to 0 पे object का जो position है ओ 0 है मतलब object origin से start किया है means आप यहाँ पर conclude कर सकते हैं कि object origin से move करते हुए कुछ इस तरह से चला है और चुकि position आपको above the time axis है ऐसे case में आप बोल सकते हैं कि positive लेना पड़ेगा ऐसे भी origin के इस तरह हम positive लेते हैं अब displacement की बात करें distance में तो positive negative की बात नहीं होती है अगर displacement की बात करें तो displacement इस case में positive होगा इसे का अगर दूसरा graph हम लोग लेकर के discuss करें दूसरा graph B आपके पास इस तरह का कुछ एक axis में आप position दूसरे axis में time ले लिजे हाँ आपको axis mention करना बहुत ही आउसक है axis अगर नहीं mention करेंगे तो confusion बढ़ जाएगा अब यहाँ पर graph आपको फिर से यही मिला यहाँ भी जो state line है यहाँ भी state line है मतलब और सब information common रहेंगे slope आपको velocity दे देगा acceleration 0 होगा लेकिन एक बात यहाँ पर चुकि T is equal to 0 पर इसको already position का advantage मिला हुआ है मतलब यह जब start कर रहा है और यह move कर रहा है तो यह above the time axis है इसका मतलब इसको अगर S note मानते हैं तो S note gap origin के respect में already start करने के पहले ही मिला है वो origin से start नहीं कर रहा है दूसरी situation यह भी हो सकती है कि graph ऐसा नहों करके आपका graph कुछ ऐसा हो ऐसे किसमें आप origin से advantage की बात आगे नहीं कहेंगे यह origin से पीछे रहा होगा और तब वहां से start करके चलना start किया होगा इसलिए इसका आपको दिख रहा है कि जो नीचे से start हो रहा है एक्चली यहां से यहां तक distance minus s not लेंगे और a minus s not आपको mark करके दिखाये जा रहा है उसके बाद जब चला तो और सब information उसके लिए वही हुआ है जो इस graph का है क्योंकि इस graph में भी velocity constant है चुकि slope constant है acceleration zero है अब देखिए next बात करें यहां पर अगर मान लीजे कि graph कुछ ऐसा नहीं start हो करके यहां से graph start होता है इसमें कहना बहुत ही आउसक है कि इस case में time zero से object start नहीं किया है जैसे कभी कभी running में क्या होता है ready steady go fire हो गया उसके बाद कोई बंदा वहीं पर रुगा हुआ रहा उसको बाद में वह हिसास हुआ कि race start हो चुगा है तो तो delayed start किया start वहीं से कर रहा है और move कर रहा है तो वैसे case में आप बोल सकते हैं कि starting तो यहीं से है लेकिन time का delay है तो यह सब possibility यहां पर हो सकती है एक और possibility की बात करें यहां पर सभी graph जो बता है उसमें हमने यह theta को acute रखा मतलब theta आपका less than 90 था theta less than 90 का मतलब होता है 10 theta का value positive quadrant rule में मालूम ही है first quadrant में सभी positive होते हैं 10 theta positive होगा तो अगर आपको इस तरह का कोई भी slope दिखे इसका मतलब आपको conclude करना है कि जो velocity होगा और positive होगा velocity होगा और positive होगा कभी-कभी आपको यह acute angle के बजाए 90 से less angle के बजाए obtuse angle मिल सकता है obtuse angle भी मिल सकता है जैसे acute angle के case में तो आप conclusion डाल दिये कि velocity positive होगा इस तरह का graph अगर नज़रा है हो सकता है कि आपको तब ऐसे case में अगर time axis के साथ time के positive axis के साथ ही angle देखना है theta आपको greater than 90 time के positive axis के साथ theta greater than 90 मतलब angle obtuse हो गया अब obtuse angle के लिए second quadrant में 10 का value negative होता है मतलब slope negative होगा उसका और अगर slope negative है तो यहाँ पर velocity आपका negative होगा तो यह बात होगी और acceleration तो इसमें 0 है चलिए acceleration के sign की बात नहीं करनी है अचा एक बात और अगर आप कहना चाहें कि इस case में displacement क्या होगा तो चुकि displacement above the time axis है उपर का जो position है ओ पोजेटिव है तो अब इस case में आप यहाँ पर positive मार कर सकता है यह positive है displacement भी यहाँ भी positive है यानि displacement positive होने का मतलब object जो है origin के respect में forward direction में जिदर आपने positive assume किया है उधर move कर रहा है अगर हम यहीं पर graph को थोड़ा सा modify कर लें change कर लें यह graph मान लिजे कि आप नहीं जाना चाहते हैं past में यह तो t is equal to 0 से start हुआ है इधर का जो time होगा वो past का time होगा तो past में नहीं जाना चाहते हम यहीं से start करना चाहते और तब हमारे past अगर graph इस तरह से आए अब बोलेंगे कि हम time axis के साथ यहाँ पर angle बना दें तब तो हमको यह angle negative होगा हाँ obvious है क्योंकि अगर आप clockwise angle जाते हैं तो positive लेते हैं तो anti clockwise sorry anti clockwise angle positive लेते हैं तो clockwise आपको negative मिलेगा तो एक तो तरीका यह है दूसरा यह जो concept theta 90 से बड़ा theta 90 से कम तो आप एक काम कीजिए इसी line को extend कर दीजिए इस point पे इसमें velocity negative है लेकिन velocity negative होने के साथ साथ velocity तो negative हो गया साथ ही साथ आप एक चीज़ देख सकते हैं कि time axis के नीचे है मतलब आपका displacement भी यहाँ negative है पहले पहले cases में sign पे ध्यान दीजेगा वीडियो को back करके आप एक बार देख लीजेगा और यहाँ पर देख लीजेगा differences आपको पता चल जाएंगे तो यह तो बात होई state line की state line although analyze करना realize करना, visualize करना, explain करना सब easy है लेकिन state line के अलावा भी हमारे पास possibility बनेंगी जिसकी अब बात हम लोग को करनी है जो curve है अब curve में थोड़ा सा ज्यादा ध्यान दे के समझना है actually curve ही ज्यादा मज़दार है तो curve में आपको दो तरह के curve मिल सकते हैं जैसा कि एक हमने इधर time ले लिया इधर position ले लिया और यह graph कुछ हमको ऐसा मिला अब इस graph के analysis कर लेनी है सबसे पहले state line था तब तक हर point पे slope से मिल रहा था लेकिन जैसे ही आप इसको curve बना देंगे हर एक point पे आपको slope अलग मिलेगा और देखिए हर point पे angle चेंज हो रहा है in fact angle इंक्रीज कर रहा है आप चाहें तो actual time axis से भी देख सकते हैं और नहीं तो time axis के parallel दूसरा axis plot करके भी देख सकते हैं वहाँ भी angle आपको clearly दिखाई देगा मतलब आप ऐसा कर लें और यहाँ पर एक time axis जैसा draw कर लें सभी जगा आपको angle दिखाई दे रहा है एक बात मालू है कि theta के increase करने से 0 से 90 के तरफ जब theta increase करेगा तो वैसे किस में slope भी increase करेगा मतलब अगर slope increase कर रहा है okay slope मतलब 10 theta यह मतलब velocity अगर यह increase किया तो 10 theta का value भी increase कर रहा है तो velocity increase करेगा एक बात clear है कि velocity नहीं बोल करके speed बोल दिए magnitude of velocity वो increase करेगा अब increase करने के बाद दूसरी बात हम लोग को mark कर लेनी है अगर हम इसको equal time slot में काट लें okay equal time slot में काट लें equal equal time में divide कर लें तब हमको क्या मिलेगा वो देख लीजी वहाँ से आपको एक information बहुत अच्छा मिलेगा माल यह T1 था T2 था T3 था और यहाँ पर आपने इसको जॉइन किया corresponding position axis में corresponding position axis में दिख रहा है कि equal time में जो displacement हो रहा है वो uniqual हो रहा है in fact increase कर रहा है तो वैसे case में velocity तो increase कर रहा है यहाँ से भी दिख रहा है मतलब यह non-uniformation है और यहाँ पर acceleration भी है यहाँ पर acceleration भी है अब बात करेंगे हम लोग acceleration के sign की तो देखे एक्सेलेशन is equal to आपके पास भी minus u by t होता है यहाँ पर speed अगर मान ले position axis में speed दिखा लिए सकते लेकिन assume कर लिजे कि इस position पे आपको 10 meter per second मिला तो अगले position पे obvious है कि 20 meter per second आपको मिलेगा और उसमें हो सकता है कि time interval कुछ 2 second 5 second कर रहा तो अगर हम 20 minus 10 final minus initial by time मान लिजे 10 second ही ले ले लेते हैं तो 1 meter per second square जो आ रहा है वो positive आ रहा है यानि इस case में अगर इस तरह का graph आपको मिले तो आप बोल सकते हैं कि acceleration कैसा है positive है अच्छा displacement के बारे में तो आपका information clear ही था क्योंकि अब पोजिशन एक्सिस है तो displacement आपको positive ही होगा ओके तो S positive हो गया ओके भी positive ही हो जाएगा और साथ ही साथ आपको acceleration positive एक बात मालूम है कि अगर velocity और acceleration का sign same हो तो speed जो है sign same हो मैं बल रहा हूँ अगर दोनों positive हो तब दोनों negative हो तब speed increase करेगा और अगर दोनों का sign opposite हो तो ऐसे किसमे speed decrease करेगा अच्छा इसी graph में चलिए थोड़ा सा एक और part analyze कर लिया जाए ये भी साथ ही साथ हो जाए अगर graph कुछ इस तरह से हो तो इसके बारे में sign कैसा क्योंकि इस analysis से आपको बहुत clear और बढ़िया information मिलेगा जो आपके help का होगा चलिए ठीक है अगर हम यहां से मिलाते चलें तीन position जैसे हैं मिला है वहां मिला लेते हैं और तीनों position पे हम x axis के respect में नजरा रहा है और अगर 90 से ज़्यादा नजरा रहा है मतलब slope जो होगा वो negative होगा अभी बात कर रहे थे और slope negative मतलब velocity negative होगा displacement की बात करें यह तो above position axis है तो यह positive होगा अब सबसे important discussion आपको यहां पर जो लाजमी है जरूरी है वो है acceleration का ठीक है जैसे इसको mark किये थे हम 20 meter per second और इसको mark किये थे 10 meter per second अब देखिए चुकि time बढ़ा रहा है तो यह initial और यह final हो जाएगा अब देखिए यहां पर acceleration अगर आप निकालना चाहें तो that is V minus U by T V के value की बात करें तो आपको 10 मिला U के value की बात करें तो यह 20 मिला by time जैसे 10 second लिये थे ले सकते हैं अब यहां पर आप देखोगे कि acceleration negative आ रहा है लेकिन ओ confusion का point होगा क्योंकि आपको याद रखना है इस तरह velocity सारे negative थे यानि आप यहां पर एक minus sign भी put कर दिजिए अब देखिए यह फिर से plus one आ जाएगा ओके यानि यहां पर acceleration भी positive है यहां पर acceleration भी positive है कहने का मतलब एक आपके लिए बहुत बड़ा hack आपके लिए बहुत बड़ा logic आपके लिए बहुत बड़ा trick को लिए कि अगर position versus time graph का जो बाउल है okay concave upward है concave upward होने का मतलब acceleration always positive concave upward होने का मतलब acceleration always positive यह याद रखिएगा यह आपके बहुत काम का चीज़ है और काम आएगा भी ओके ठीक है अब इसी में हम एक graph को change करके देखते हैं तो हमारे पास क्या होगा वो भी देख लें क्योंकि यह तो concave upward की बात हो गई अब हमारे पास ऐसा भी हो सकता है कि आप यहाँ concave downward की बात कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देख लीजिए इस तरह का अगर हो situation यह situation हो तो वैसे case में क्या होगा इस तरह के situation में आप फिर से बात कीजिए position वो तो positive होगा क्योंकि above position above time axis है और दूसरी बात velocity kick करें फिर से आपको slope निकालना होगा तो slope आप हर एक point पे निकाल सकते हैं हर एक point पे निकालने का मतलब क्या है कि इस point पे चले मिलाते चले इस point पे आप चाहें तो time axis से एंगल जो है अभी भी 90 से कमा रहा है एक तो slope निकालने का यह तरीका हुआ किसी point पे एक और तरीका हो सकता है जिसको आप यूज कर सकते हैं वो तरीका क्या हो सकता है कि आप वही जो graph था उसमें हर जगा time axis के parallel axis draw कर लेते और वहाँ पर angle देख लेते की कैसा है ठीक है तो angle यहाँ पर 90 से ले से मतलब velocity positive होगा अब एक बात और है कि speed की बात करें अगर equal interval of time में आप इसको cut करके देखेंगे मान लिजए कि यहाँ पर जितना time t1 था उतना ही time आपने t2 ले लिया उतना ही time आपने t3 ले लिया और तब इसको position axis से मिला करके देख रहे है equal time में unequal distances cover हो रहे है non-uniform motion तो होगा ही मतलब acceleration तो है ही है साथी साथ यह slow down होते जा रहा है मतलब speed यहाँ पर आप बोल सकते हैं कि speed decrease कर रहा है जैसा graph आपको बता रहा है ओके अभी आप एक काम कीजिए acceleration की बात कर लिजिए यहाँ पर speed जब decrease कर रहा है acceleration की sign की बात करें यहाँ पर मान लिजिए कि speed आपको 20 था यहाँ पर 10 हो गया तो यहाँ पर 10 minus 20 time interval चलिए 10 second ले ले लेते हैं तो यहाँ पर minus 1 आ रहा है याँ ऐसे case में आपको जो acceleration का sign है वो negative होगा और मैंने पहले भी बताया था कि जब आपका acceleration का sign और velocity का sign opposite हो तो speed decrease करेगा याँ इस case में speed will decreases तो overall यहाँ पर conclusion यह निकाल सकते हैं कि अगर आपको सीधे position versus time graph जो है वो कुछ इस तरह का रहा तो आपका acceleration always positive क्योंकि concave upward है और अगर position versus time graph आपको इस तरह का रहा तो आप बोल सकते हैं कहीं भी उस case में acceleration negative होगा क्योंकि यह concave downward है इसके analysis को करके आप बहुत सारे questions के answers दे सकते हैं जहां पर sign की बात होती है और बहुत important है आपको sign को discuss करना तो यह बाते हो गई अगर graph curve हो तो क्या हो आप इसका discussion कर लेंगे देख लेंगे तो चलिए position versus time graph में इतना काफी है अगर concept की बात है तो हम अगर यहां पर बात करें दूसरा that is velocity versus time graph अगर यह velocity versus time graph मतलब यह भी हो गया और इस axis में आपने T लिख लिया तो वैसे केस में देखे क्या होगा हाँ velocity के magnitude भी को आप speed भी बोल सकते हैं अगर ज़रुत पड़े तो भी को आप velocity भी बोल सकते हैं situation देख करके और one dimension में तो मैंने बोला कि कोई खास अंतर नहीं होता तो वैसे के इसमें अब एक बात सोच सकते हैं कि motion किस तरह का हो रहा है हाँ अगर यह ऐसा situation है तो कई बार लोग confuse हो जा जाते हैं कि velocity का line parallel to time axis है हम बोल सकते हैं क्या बोल सकते हैं कि यहाँ पर object rest में है नहीं यहाँ पर velocity constant है यहाँ पर object की velocity constant है object move कर रहा है ओके लेकिन constant velocity से तो constant velocity मतलब uniform motion आप ऐसा conclusion ला सकते हैं तो rest ना लिख करके इसको v is constant कर लीजे v is constant और v constant मतलब acceleration 0 चलिए एक बात होगी uniform motion में acceleration 0 होता है अब एक और यहाँ पर बहुत अच्छा information मिलेगा अगर आप एक काम करें इसको close figure करतें और close figure करने के बाद से इसका area निकालें तो area अगर आप लिखते हैं तो area एक तरफ से तो time है तो एक तरफ velocity और into एक तरफ time चलिए velocity को उसके definition के मताबिक displacement ओके by time लिखे displacement by time यह time और time cancel हो गया तो ultimately area अंडर भेटी ग्राफ आपको क्या दे दिया area अंडर भेटी ग्राफ आपको displacement दे दिया और अगर speed होता तो distance देता क्योंकि यह distance by time लिखते तो graph speed versus time है या graph velocity versus time है accordingly यहाँ पर area displacement या distance दे रहा है यह पता चल जाएगा एक बहुत important आपको point मिल गया चलिए next अगर हम बात करें हमारे पास मान लिजे कि अलग-अलग velocity भी टी graph है यह भी और T तो अलग-अलग velocity अलग-अलग time पे है तो ऐसे case में क्या होगा मान लिजे कि यहाँ पर V1 है यहाँ पर V2 है यहाँ पर V3 है मतलब graph inclined to time axis हो गया अभी क्या है कि आप अगर slope निकालेंगे slope मतलब 10 theta कहीं से भी निकालने तो अगर इतने पार्ट कहीं निकालने तो वैसे case में आपके पास V2-V1 by T2-T1 मतलब change in velocity by time तो rate of change of velocity is called acceleration यहाँ पर acceleration है और आप एक बात ध्यान दीजे extent line का slope हर point पर constant होगा हर point पर same होगा इसलिए acceleration यहाँ पर कैसा होगा acceleration आपको constant होगा तो यह constant acceleration के साथ अगर कोई object चल रहा है तो उसका velocity versus time graph इस तरह खाओगा एक बात और है कि T is equal to 0 पर भी भी 0 है मतलब initially object rest में था और तब हो चलना start किया है पहले से चल नहीं रहा था अगर यही graph आपको कुछ ऐसा मिल जाए इस तरह से इस axis में velocity इस axis में time तो आपका conclusion क्या होगा सारे conclusions same होगे लेकिन यहाँ पर चुकि above the time axis कुछ late से start हुए है तो यहाँ पर एक initial velocity जिसको v0 या u बोलते हैं वो रहेगा और finally object के पास और velocity होगी हो सकता है यह graph ऐसा नहों यह graph कुछ ऐसा हो तो वैसे case में क्या होगा object का velocity negative है मतलब उसका displacement negative होगा मतलब जहाँ origin है उसके पीछे से start कर रहा है origin यहाँ है वो object यहाँ से start कर रहा है तो यहाँ पर यह minus v dot या minus u से start अभी हो सकता है जैसा वहाँ पर आया था आपके पास case वैसा यहाँ भी case आ जाए कुछ ऐसा तो वैसे case में क्या है कि आप बात कर सकते हैं कि इस case में object का initial velocity 0 ही है और साथी साथ object late start किया है मतलब शुरू में जब timer start हो गया तो object move करना start नहीं किया तब तक कुछ देर तक वो rest में रहा उसके बाद से वो move करना शुरू किया ऐसे curve की भी possibility हो सकती है curve की possibility में आपको acceleration non uniform हो जाएगा हम लोग बात कर रहे थे यहां पर कि अगर आपको slope निकालना है तो acceleration मिलना है area निकालना है तो displacement and distance मिलना है एक बात और यह जो area निकाल रहे हैं वो area कौन सा है जैसे इस graph में आपको confusion हो जाएगा आपको अगर इधर से मिला करके ऐसे करें तो आपको एक area इधर मिलेगा ओके अगर हम यहां नहीं मिला करके सिधे हम time axis के साथ देखें तो हमको एक area यह मिलेगा यहां पर जो area जिसकी बात करनी है वो always याद रखिएगा positive time axis के साथ area आपको लेना है या time axis के साथ यह area लेना है जैसे यहां पर यह है तो आप जिस area को calculate करके displacement निकालना चाहते है वो basically यह आपका होगा यह वाला area जो आपको क्या देदेगा displacement और अगर आपको इस graph में देखना है तो ठीक है time axis के साथ ही बना हुआ है मतलब आपको यह area displacement दे रहा है और इसमें भी दो तरह के बन रहा है दोनो area although equal होगा लेकिन आप confusion ना करें आपको जो time axis के साथ area बना है उसी को लेना है और वही आपको displacement देगा तो यह बहुत important आपके लिए clue या conclusions मिल गए है अब थोड़ी सी बात वो जो तीन इगाल के देख लिए ओ भी आपके लिए काफी फाइदेमन रहेगा कभी भी जरूत पढ़ने पर आप यूज कर सकते हैं जैसा कि आप एक uniformly accelerated motion का graph ले लिजिए अच्छा initial velocity का zero होना एक special case है हम एक general case में हमारे पास initial velocity मान लिजिए कि है इसके पास यू जैसा एजियूम करते हैं कर ले और इस graph को O, A, B और इस तरह से मिला करके D triangle जहां तक बन रहा है वहां तक C मान लिजिए दो property हैं एक slope तो सबसे पहले हम slope निकालना चाहेंगे slope आपके पास मतलब 10 ठीटा 10 ठीटा मतलब क्या आपको उपर से BC और नीचे आपको AC मिलेगा ओके चलिए इस line को भी velocity axis जो है वहां पर मिला लिजिए ये भी हो गया और यहां पर time T एजियूम कर लिजिए तो जो आपको acceleration मिला slope acceleration देता है इसलिए आप यहां से इस line का length निकालना चाहेंगे तो भी और ये part तो नहीं है वहां इसलिए minus U और ये AC जो है T के बराबर है by T ये पहला equation आपको मिल गया पहला relation मिल गया in fact equation निकालना है तो बस cross multiplication कर दीजिए भी minus U is equal to 80 या आप equal sign को उधर लेके चलिए तो भी is equal to U plus 80 चलिए next हमने बोला था कि अगर आप इसका area निकालें अब area जो diagram बन रहा है उसके अनुसार trapegium बन रहा है और trapegium का जो area होता है वो basically आपको sum of parallel side into half into sum of parallel side into time होता है तो sum of parallel side में आपको BD लेना पड़ेगा BD B के बराबर है तो यहाँ पर B और plus दूसरा parallel side O A है यह U है और height की बात करें height आपको यह time के बराबर है इसको T ले लीजिए तो half into अगर आप लिखना चाहें इसको तो B already आपको मिला हुआ है यहाँ से B का value put कर लेजिए तो U plus A T plus U into T मतलब यह हो गया half 2U plus A T into T यह हो गया आपको half into 2U T plus A T square अगर आप इसको multiply कर लेते हैं U T plus half A T square यह S का relation मिल गया तो first relation आपको मिल गया था second relation भी आपको मिल गया तीन equation of motion है इस दोनों equation ने time का involvement है और तीसरा equation without time होता है इसलिए तीसरे equation को निकालने के लिए आपको इसी दोनों का help लेना पड़ेगा क्योंकि तीसरी property तो हमारे पास है नहीं एक तो है slope आपको acceleration देगा और तुसरा area जो है आपको displacement देगा तो वहां से अगर आप करना चाहें तो फिर वापस आते हैं वापस आकर के आप करेंगे क्या जैसे यहाँ पर a is equal to b minus u by t है हम अगर a और t का position exchange कर दें तो t is equal to ऐसा भी आ जाएगा equation 1 में अब चलिए हम यहाँ पर put करते हैं आप तो हो गया भी प्लस यू ट का भैलू भी माइनस यू बाइए ऐसा हो गया ऐसा इसकॉल टू ऊपर देखिए भी प्लस यू और माइनस इंटू भी माइनस यू है तो a plus b minus a minus b का जो होता है वो a square minus b square हो जाएगा और बाइए चलिए इसको अगर क्लॉस मालिटिप्रिकेशन कर दें तो 2 a s is equal to v square minus u square यह भी square is equal to u square plus 2 a s यह आपको third relation भी निकल गया तो graph के help से आप तिन OEक्षीन कर सकता हो आपको ठेसा हो जाएगा प्लस निएकेशन कर देसा है यह झार सकता है